दुनिया में रहस्यमयी और खतरनाक स्थानों की कमी नहीं है। ऐसे स्थान आश्चर्यजनक रूप से वीरान ही होते हैं, क्योंकि लोग वहां जाने के खतरों को अच्छी तरह समझते हैं। अगर आप डिस्कवरी या nationalgeographic चैनल देखते हैं तो आपने Area51 का नाम जरूर सुना होगा। आज हम उसी के बारे में जानने वाले हैं कि आखिर ये Area51 है क्या, आखिर क्या खास है इसमें और क्यों अमेरिका इसे पूरी दुनिया से छुपा कर रख रहा है। नमस्कार, मैं हूं Nishith और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel know with Nishith. तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक secret ऑफ Area 51। अमेरिकी वायुसेना के अंतर्गत आने वाले Area 51 की असली सच्चाई के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है। अमेरिका के इसके बारे में इतनी गोपनीयता बरतने के कारण Area 51 दुनिया की सबसे रहस्यमय जगहों में से एक मानी जाती है। संसार में शायद ही दूसरी कोई ऐसी जगह होगी जो बेहद ही गुप्त होने के साथ-साथ बेहद चर्चित भी हो। कहा तो यहां तक जाता है कि Area 51 में अमेरिकी सरकार के कई ऐसे secret दफन है जो दुनिया में तहलका मचा सकते हैं। आधिकारिक रूप से Area 51 को एक military testing site air force facility centre में देखा जाता है, जहां अमेरिकी वायुसेना के हवाई जहाजों की टेस्टिंग होती है। वहीं कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि यहां दूसरी दुनिया से आए हुए प्राणियों अर्थात एलियंस पर टेस्ट किए जाते हैं। खैर, सच चाहे जो भी हो, अब हम आपको Area 51 के कुछ रहस्यमयी तथ्यों के बारे में बताएंगे। सबसे पहला सवाल आता है कि कहां है ये Area 51? तो Area 51 अमेरिकी वायुसेना के एक अड्डे United States air force facility का उपनाम है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के नेवादा राज्य के लास वेगास शहर से तिरासी मील उत्तर पश्चिम में लिंकन काउंटी में स्थित है। Area 51 शुष्क हो चुकी ग्रूम झील के पश्चिमी तट की तरफ इसके केंद्र में स्थित है। Area 51 की जानकारी लोगों को आश्चर्यजनक रूप से उस समय हुई थी जब सन 1967 में cia के निर्देशक से दुर्घटनावश एक मेमो लीक हो गया, जिसमें इस स्थान का जिक्र था। अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसी cia के अनुसार Area 51 का सही नाम होमी एयरपोर्ट और ग्रूम झील है। Area 51 को Dreamland, water town strip, home base और पैराडाइज रेंच के नाम से भी जाना जाता है।
अब सवाल यह आता है कि आखिर क्यों गवर्नमेंट ने जबरदस्ती ये इलाका खाली करवाया था? तो इसका जवाब है, Area 51 के आसपास का क्षेत्र आज भले ही वीरान मालूम पड़ता हो, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। यहाँ कई कॉलोनियां बसी हुई थी जहां सैकड़ों लोग निवास भी करते थे। लेकिन जब cia को अपने विशिष्ट उद्देश्यों की पूर्ति के लिए एक उपयुक्त स्थान की जरूरत महसूस हुई और उसने ग्रूम झील को ऐसे स्थान के रूप में पाया, तो सन 1955 में इस जगह को गवर्नमेंट ने अमेरिकी मिलिट्री फोर्स के द्वारा जबरदस्ती खाली करवा लिया था। जिन लोगों ने घर खाली करने से इनकार कर दिया था उन्हें बंदूक की नोक पर या डराकर ऐसा करवाया गया था, लेकिन स्थान को खाली करवाने की कोई वजह किसी को नहीं बताई गई, जिससे भी Area 51 के बारे में फैली भ्रांतियों को बल मिलता है। अब आपके मन में सवाल आता होगा कि क्या है ये Area 51? तो Area 51 Edward air force base से संबंधित है और विशाल नेवादा परीक्षण और प्रशिक्षण सीमा के भीतर स्थित है। Area 51 नेलिस सैन्य अभियान क्षेत्र का हिस्सा है और मैदान के आसपास का प्रतिबंधित हवाई क्षेत्र यानी कि आर फोर एट जीरो एट एन के रूप में निर्दिष्ट है, जिसे यहाँ के सैन्य विमान चालक द बॉक्स के नाम से जाना जाता है। इस सैन्य अड्डे का प्राथमिक उद्देश्य प्रयोगात्मक विमानों तथा हथियार प्रणालियों की जांच और विकास को समर्थन देना है। Area 51 29 लाख एकड़ क्षेत्र और 12,950 वर्ग किलोमीटर के प्रतिबंधित हवाई क्षेत्र में फैला है। 6 मील चौड़ा और 10 मील लंबा यह आयताकार अड्डा अब तथाकथित ग्रूम बॉक्स का एक भाग है, जो कि 23 बाई 25.3 मील का एक प्रतिबंधित हवाई क्षेत्र है। यह क्षेत्र एनटीएस के आंतरिक सड़क प्रबंधन से जुड़ा है, जिसकी पक्की सड़कें दक्षिण में मरकरी की ओर और पश्चिम में युक्का फ्लैट की ओर जाती है। अब आपके मन में यह सवाल आया होगा कि आखिर ये Area 51 की संरचना कैसी है, तो आइए इस बात को समझते हैं। झील से उत्तर पूर्व की ओर बढ़ते हुए व्यापक और सुव्यवस्थित ग्रूम झील की सड़कें एक दर्रे के जरिए पेचीदा पहाड़ियों से होकर गुजरती है। पहले सड़कें ग्रूम घाटी में खानों की ओर जाती है, लेकिन उनके बंद होने के बाद इन्हें सुधारा गया है। इसके घुमावदार दिशा कोण एक सुरक्षा चौकी से होकर गुजरते हैं, लेकिन अड्डे के चारों ओर का प्रतिबंधित क्षेत्र आगे बढ़कर पूर्व तक फैला हुआ है। प्रतिबंधित क्षेत्र छोड़ने के बाद ग्रूम झील सड़क पूर्व की ओर तिकाबू घाटी के फर्श की ओर उतरते हुए डर्ट रोड के प्रवेश द्वार से गुजरती हुई राचेल के दक्षिण यानी कि एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल हाईवे और स्टेट रूट 375 की ओर मुखातिब होने से पहले कई छोटे-छोटे खेतों से गुजरती है।
Area 51 में सात हवाई पट्टियां हैं, जिसमें वह पट्टी भी शामिल है जिसे अब शायद बंद कर दिया गया है। बंद हवाई पट्टी 14R बाई 32L लगभग 7100 मीटर यानी कि 23,300 फीट की कुल लंबाई के साथ सबसे ज्यादा लंबी है, जिसमें स्टॉप भी शामिल है। अन्य हवाई पट्टियों में दो डामर पट्टियां हैं। 14L बाई 32R हवाई पट्टी जिसकी लंबाई 3650 मीटर यानी कि 12000 फीट है और 12 बाई 30 हवाई पट्टी जिसकी लंबाई 1650 मीटर यानी कि 5400 फीट है तथा चार हवाई पट्टियां सॉल्ट झील पर स्थित है। यहाँ चार हवाई पट्टियां है, 09L बाई 27R और 09R बाई 27L दोनों लगभग 3500 मीटर यानी कि 11450 फीट लंबी तथा अन्य दो 03L बाई 21R और 03R बाई 21L लगभग 3050 मीटर यानी कि 10000 फीट लंबी है। शिविर के पास एक हेलीपैड भी है। कहा जाता है कि यहाँ शुरुआती दौर में जब यहाँ रनवे बनाया जा रहा था तो इसका निर्माण कार्य केवल रात में ही किया जाता था ताकि इसके निर्माण की ओर किसी का ध्यान ना जाए। जब सन 2005 में एक व्यक्ति ने फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत सूचना मांगी, तब जाकर 25 जून 2013 को पहली बार आधिकारिक रूप से Area 51 के अस्तित्व में होने की पुष्टि हुई। अमेरिकी जांच एजेंसी CIA ने सार्वजनिक रूप से इस बात को स्वीकार किया कि अमेरिका में Area 51 नाम का कोई secret प्लेस भी है। इससे पहले लोगों के बीच बहस इस बात की चर्चा होती थी कि ऐसी कोई जगह भी इस दुनिया में मौजूद है या नहीं, लेकिन CIA ने इस बात का जिक्र तब भी नहीं किया कि Area 51 को आखिर क्यों बनाया गया है, यह क्या होता है। हालांकि इन सब के बीच में एक बात यह भी सामने आती है कि Area 51 में आखिर ड्रोन्स की टेस्टिंग की जाती है। तो आइए समझते हैं आखिर ये बात की सच्चाई है क्या। Area 51 में सबसे पहले टेस्ट होने वाला वायुयान था लॉकहीड U2 स्पाई, जिसे रूस की निगरानी के लिए बनाया जा रहा था। सन 1960 में इस तरह का एक जहाज रूस की जासूसी करते समय क्रैश भी हो गया था। सन 1964 में Area 51 में एक ड्रोन विमान की भी टेस्टिंग हुई थी, लेकिन इसकी चौथी टेस्टिंग करते समय ड्रोन और इसका कैरियर प्लेन दोनों नष्ट हो गए थे। साथ ही एक क्रू मेंबर की भी जान चली गई थी। माना जाता है कि आज भी इस जगह पर अमेरिकी ड्रोन्स की टेस्टिंग की जाती है और अमेरिकी सरकार के इंजीनियर्स इस जगह पर कई मिलिट्री हार्डवेयर बनाते हैं। दूसरी बात यह सामने आती है कि क्या अमेरिका का न्यूक्लियर टेस्ट साइट यहाँ मौजूद है? तो आइए इसको समझते हैं। Area 51 के बारे में कई लोगों का ऐसा भी मानना है कि इस जगह पर अमेरिका ने secret न्यूक्लियर प्लांट लगा रखा है और यहाँ कई न्यूक्लियर वेपन्स भी बनाए जाते हैं, लेकिन आधिकारिक रूप से या खोज करने पर ऐसी किसी तथ्य का पता नहीं चल पाया है। पर यह अवश्य सत्य है कि इस जगह पर परमाणु बमों के कई धमाके जरूर हुए हैं, जो न्यूक्लियर बॉम्ब्स की टेस्टिंग का जरूरी हिस्सा है। लोगों को यहां से विस्थापित करने की मुख्य वजह भी यही समझी जाती है। Area 51 में जो कर्मचारी और उनके परिजन रहते हैं, उनके बारे में भी पूरी गोपनीयता बरती जाती है। अब सवाल ये आता है कि आखिर क्यों Area 51 के वजूद को स्वीकार करने से अमेरिका हमेशा मना करता है? तो Area 51 का प्राथमिक उद्देश्य आज तक कभी किसी को पता नहीं चल पाया है, क्योंकि इस जगह के बारे में इतनी गोपनीयता बरती गई है कि अमेरिकी सरकार के किसी नक्शे तक में इसकी कोई जानकारी नहीं है। यहां तक कि काफी साल पहले जब इस जगह को एक नक्शे में दिखाया गया था तो तुरंत ही उस नक्शे को सरकार ने बदलकर दूसरा नक्शा ला दिया, क्योंकि अमेरिकी सरकार कभी ये नहीं चाहती थी कि Area 51 के बारे में किसी को कुछ भी पता चल पाए। आखिर Area 51 और ग्रूम झील के बारे में गूगल मैप तक पर भी ये जानकारी उपलब्ध नहीं है। दूसरी बात ये भी सामने आती है कि Area 51 में किसी भी प्राणी का जाना प्रतिबंधित है। सिविलियन और पर्यटक Area 51 के सामने और पीछे के दरवाजों तक तो जा सकते हैं, लेकिन वह इसके अंदर नहीं घुस सकते। Area 51 में किसी भी इंसान या जानवर के घुसने तक पूरी तरह से प्रतिबंध जारी किया गया है। इस गुप्त स्थान के चारों ओर बाड़ लगाई गई है ताकि कोई भी गलती से या धोखे से अंदर ना घुस पाए। बाड़ों के चारों ओर अत्याधुनिक स्वचालित हथियारों से लैस सुरक्षाकर्मी चौबीसों घंटे पहरा देते रहते हैं। ग्रूम झील जहां Area 51 स्थित है, उसके आसपास का इलाका स्थायी रूप से नागरिकों और सामान्य हवाई सेना यातायात के लिए बंद है। अगर कोई जानबूझकर घुसने की कोशिश करते पकड़ा जाता है तो उस पर एक हजार डॉलर तक का जुर्माना या छह महीने तक की जेल की सजा भी दी जाती है। इसकी सूचना देने के लिए वहां जगह-जगह चेतावनी संदेश वाले बोर्ड भी लगाए गए हैं। इसके बाद दूसरा तथ्य यह भी सामने आता है कि Area 51 के ऊपर से किसी विमान को उड़ने की इजाजत भी नहीं दी गई है।
तो Area 51 हर तरह से एक प्रतिबंधित क्षेत्र है। यहाँ तक कि इस इलाके के ऊपर से किसी विमान को उड़ने की भी इजाजत नहीं है। रडार स्टेशन इस क्षेत्र की सुरक्षा करते हैं और बिना अनुमति प्रवेश करने वाले लोगों को तुरंत ही निष्कासित कर दिया जाता है। अगर कोई विमान अनजाने में भी Area 51 के हवाई क्षेत्र के चारों तरफ के वर्जित बॉक्स में भटक कर आ जाता है तो एयर ट्रैफिक कंट्रोल उसे तुरंत चेतावनी जारी करते हुए रास्ता बदलने को कहता है। अगर वह ऐसा नहीं करता है तो फिर विमान चालकों को अनुशासनात्मक कार्रवाई का जोखिम रहता है। अब सवाल ये सामने आता है कि क्यों Area 51 में जाने से लोग डरते हैं? तो इसका जवाब है कि Area 51 के बारे में इतनी गोपनीयता बरतने की वजह से बहुत से लोग अक्सर इस खुफिया जगह के आसपास जाने से भी डरते हैं। इसलिए कैली जॉनसन, जो यूट्यूब प्रोजेक्ट के लीडिंग इंजीनियर्स में थे एक थे, उसने लोगों में डर बैठे रहने के लिए एक जगह का नाम पैराडाइज रेंच रख दिया था। अब दूसरा तथ्य यह भी है कि क्या Area 51 में कोई जहरीले पदार्थ तो दफन नहीं है? तो Area 51 को प्रतिबंधित करने का एक कारण विशेषज्ञ ये भी बताते हैं कि यहाँ की जमीन में कई तरह के बेहद खतरनाक और जहरीले रासायनिक पदार्थ असुरक्षित तरीके से डंप किए गए हैं, जिनके संपर्क में आने से लोगों को स्किन डिसीज से लेकर कैंसर तक हो सकता है। इसकी पुष्टि सन उन्नीस सौ चौरानवे में तब हुई थी जब यहाँ काम करने वाले कुछ लोगों की मौत होने पर उनकी विधवाओं ने अमेरिकी वायुसेना और अमेरिकी पर्यावरण संरक्षण एजेंसी पर मुकदमा कर दिया था। शिकायतकर्ताओं से ली गई बायोप्सी का विश्लेषण और रूटगर्स विश्वविद्यालय के जीव रसायन वैज्ञानिकों ने किया था, जिन्हें इस परीक्षण में मृत लोगों के शरीर की वसा में उच्च मात्रा में डाइऑक्सिन, डाइबेंजोफुरन और डाइक्लोरोइथेन रसायन मिले थे। शिकायतकर्ताओं ने आरोप लगाया कि ग्रूम पर काम करने के कारण उन्हें लगातार त्वचा, कलेजे और श्वसन संबंधित परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और फ्रोस्ट और काजा की मौत का भी यही कारण बना था। इसके कुछ टाइम बाद एक बार बीबीसी ने भी यहाँ Area 51 में जाने का प्रयास किया था। तो आइए इस मुद्दे को भी समझते हैं। सन 2012 में दुनिया की सबसे प्रतिष्ठित समाचार एजेंसी बीबीसी ने भी इस जगह पर एक डॉक्यूमेंट्री बनाने का प्रयास किया था, लेकिन वह secret एरिया के रहस्यों को उजागर करने में नाकाम रहते हैं। छिपते छिपाते एक कैमरा क्रू यहां पर चला तो गया था, लेकिन काफी देर बाद भी उनके हाथ कुछ नहीं लग पाया और जैसे ही वह यहाँ मुस्तैद सिक्योरिटी गार्ड्स की नजर में आए, उन्हें जासूस समझकर बंधक बना लिया गया था। बड़ी ही मुश्किल से और फेडरल ब्यूरो तथा मिलिट्री की लंबी पूछताछ के बाद ही उन्हें छोड़ा गया। दूसरा एक फैक्ट ये भी सामने आता है कि आखिर ये Area 51 और neilarmstrong का संबंध क्या है। हालांकि इस बात का कोई पुख्ता प्रमाण नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि neilarmstrong कभी चांद पर गए ही नहीं, बल्कि अमेरिका ने Area 51 में छदम सेटअप लगाकर उनसे मून पर लैंड करने की एक्टिंग करवाई थी। इसके लिए अंतरिक्ष में काम आने वाले कई उपकरणों को यहां लाया गया था, जिनमें लैंड रोवर और लाइफ सपोर्ट सिस्टम भी शामिल थे। बिल केसिंग ने 1974 में आई अपनी पुस्तक हम कभी चांद पर नहीं गए में नासा की इस उपलब्धि को झूठा करार दिया था। अब आइए समझते हैं कि Area 51 और एलियन के बीच में आखिर संबंध क्या है। Area 51 अक्सर चर्चा का केंद्र इसलिए भी बना रहता है कि क्योंकि ऐसा माना जाता है कि यहाँ दूसरे ग्रहों से आए एलियनों के ऊपर शोध किया जाता है। कई लोगों ने तो यहाँ तक दावा किया है कि उन्होंने कई बार यूएफओ यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट को वहां उड़ते देखा है। एक नए सर्वेक्षण में यह बात सामने आती है कि लगभग 70% अमेरिकी इस बात पर यकीन करते हैं कि एलियन और उड़न तश्तरियां वास्तव में होते हैं। अब आइए इस बात को समझते हैं कि Area 51 और उड़न तश्तरियों का सच आखिर है क्या। यूएफओ और एलियन देखे जाने की 90% घटनाएं आसानी से खारिज की जा सकती है, लेकिन 10% घटनाएं विश्वसनीय दर्शकों की अविश्वसनीय रिपोर्ट थी, जिसके सबूत भी मौजूद है। कई एलियंस की डेड बॉडीज वाली फोटोज भी इस एरिया में सामने आ चुकी है, लेकिन वह कितनी सच है यह नहीं बताया जा सकता। जब सन उन्नीस सौ बावन में यूएफओ देखे जाने की घटनाएं बढ़ गई तो सीआईए इस निश्चय पर पहुंची कि इस बात की भी दुरुस्त संभावना हो सकती है कि वह दूसरे देशों के एयरक्राफ्ट हो और ऐसी स्थिति में हर मामले की जांच होनी चाहिए। जो वायुयान विदेशी राष्ट्रों और एजेंसियों से पकड़े जाते थे उन्हें Area 51 में टेस्ट किया जाता था ताकि उनमें इस्तेमाल हुई नवीनतम तकनीक को अमेरिका के लिए इस्तेमाल किया जा सके। लेकिन लोगों ने इसका आकलन एक कदम बढ़कर इस तरह से किया कि Area 51 में यूएफओ पर भी परीक्षण किए जा रहे थे। अब आइए इस बात को समझते हैं कि प्रोजेक्ट ब्लू बुक क्या है और इसका Area 51 से संबंध क्या है। सन 1950 के शुरुआती दौर में कुछ उड़न तश्तरियों को अमेरिकी आसमान में उड़ते पाया गया था, जिसके बाद इसके लिए एक अलग खुफिया प्रोजेक्ट शुरू कर दिया गया।
इस नए प्रोजेक्ट को प्रोजेक्ट ब्लू बुक और कई अन्य नामों से जाना जाता है, जिसे CIA के निर्देशों के बाद शुरू किया गया था। दुनिया में कई जगहों पर एलियंस देखे जाने के दावे किए जाते हैं, लेकिन Area 51 में इन दावों में छुपी सच्चाई देखने में आई है। अमेरिका के सीनियर साइंटिस्ट बॉयड बुशमैन ने 2014 में यह बयान देकर तहलका मचा दिया था कि वो दूसरी दुनिया के प्राणी यानी एलियन से बात कर चुके हैं। इसके अलावा उन्होंने वह तरीका भी बताया था जिससे कि एलियंस मात्र एक घंटे में पृथ्वी से अपने ग्रह का सफर तय करते हैं। डियान बुरेस्ट, जो एक माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे और जिन्होंने डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के लिए काम करते हुए Area 51 में कुछ समय बिताया था, उन्होंने बताया कि अमेरिकी सरकार ने उनसे पकड़े गए एलियंस के शरीर के टिश्यू सैंपल्स की जांच करने को कहा था। जब एलियन, जिसका नाम जे रोड बताया गया, सन 1950 में एरिजोना राज्य के किंगमैन क्षेत्र में हुए विवादास्पद यूएफओ क्रैश में बच गया था। डॉन ने बताया कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर दो साल तक काम किया और वह तथा एलियन जे रोड अच्छे दोस्त बन गए थे। इस एलियन के बारे में बताया जाता है कि वह छोटे कद का, भूरे रंग का और बड़ी आंखों वाला प्राणी था। हालांकि डॉन की इस बात पर ज्यादा लोगों ने विश्वास नहीं किया। दूसरा एक तथ्य यह भी सामने आता है कि नवीनतम तकनीक पर काम किया जाता है अमेरिकी सरकार द्वारा ये Area 51 में। तो आइए इसको समझते हैं। माइकल श्राट, जो Area 51 में एक एरोनॉटिकल इंजीनियर रहे हैं, उन्होंने बताया कि Area 51 में कोई एलियन नहीं है और यह सब कुछ मनगढ़ंत कहानियां हैं। उन्होंने बताया कि यहाँ पर ऐसी तकनीकों पर काम चल रहा है जो दुनिया में अभी इस्तेमाल हो रही तकनीकों से कम से कम 50 साल आगे है। श्राट ने यह भी बताया कि स्टार वॉर्स और स्टार ट्रेक फिल्म में जो तकनीकें दिखाई गई थी, हमने उन पर भी काम करना शुरू कर दिया है। इसके अलावा उन्होंने यह भी स्वीकार किया कि Area 51 में ऐसे हवाई जहाज बनाने के प्रयोग किए जा रहे हैं जो बेहद ही हल्के और बिना बैटरी से चलने वाले होंगे। मिनटों में ही वो मौत की नींद भी सुला सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में। जब शीत युद्ध चरम पर था, उस दौरान सोवियत जासूसी उपग्रहों ने ग्रूम झील क्षेत्र की तस्वीरें प्राप्त की और बाद में नागरिक उपग्रहों ने अड्डे एवं इसके आसपास के विस्तृत चित्रों को प्रस्तुत किया। ये चित्र अड्डे के बारे में कुछ मामूली निष्कर्ष देते हैं, जिसमें झील, विमानशाला, लंबी हवाई पट्टी और अवर्णनीय अड्डे का चित्रण किया जाता है। सन 1974 में नासा की स्काईलैब उड़ान पर किए गए कुछ नौसिखिए एस्ट्रोनॉट्स ने अंतरिक्ष से Area 51 के कुछ फोटोग्राफ्स लिए थे, जबकि उस समय के कॉन्फिडेंशियल पेपर्स के अनुसार Area 51 दुनिया का एकमात्र स्थान था जिसके फोटोग्राफ्स अंतरिक्ष से लेने की भी मनाही थी। Area51 की स्थापना के शुरुआती दिनों में मनोरंजन का एकमात्र साधन एक टेनिस कोर्ट ही था। हालांकि यहाँ रहने वालों को बेहद शानदार भोजन दिया जाता था। अभी तक यह सही तरीके से पता नहीं चल पाया है कि क्यों Area51 का नियंत्रण एक एजेंसी से दूसरी एजेंसी को दिया जाता है, लेकिन 1970 में इसे cia से लेकर अमेरिकी वायुसेना को सौंप दिया गया था। अब आप सोचेंगे कि Area51 जैसी जगहों पर आपको तकनीकी के सर्वश्रेष्ठ नमूने देखने को मिलेंगे, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है और किसी भी तरह की हैकिंग को रोकने के लिए Area51 में न तो कोई वाईफाई है और न ही कोई इंटरनेट कनेक्शन। दूसरे विश्व युद्ध के दौरान Area51 को सेना के लिए गन रेंज के रूप में इस्तेमाल किया जाता था। Area51 को अमेरिकी पर्यावरण नियमों के दायरे से भी बाहर रखा गया है। Area51 के नाम के पीछे एलियन आदि का कोई रहस्य नहीं है। दरअसल अमेरिकी परमाणु ऊर्जा आयोग की कई टेस्ट साइट्स है, जिसमें से इक्यावनवां स्थान होने की वजह से इसे Area51 कहा जाता है। चूंकि Area51 में कई Top secret प्रोजेक्ट चलते रहते हैं, इसीलिए यहाँ एक रनवे की भी अनिवार्य रूप से जरूरत पड़ती है और यह रनवे कोई साधारण नहीं है, बल्कि दो मील लंबा है। जब ए ट्वेल्व ऑक्सकार्ट के परीक्षण के लिए अधिक क्षेत्र की जरूरत पड़ी, तब लगभग अड़तीस हजार एकड़ जमीन को Area51 में जोड़कर इसे और विस्तार दिया गया था। ऐसा करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि पायलट्स को हवाई जहाजों के यू टर्न का परीक्षण करने के लिए भी उन्हें एक सौ छियासी मील की दूरी तक उड़ाना पड़ता था। तो इसके साथ आज के लिए बस इतना ही, जहां आज आपने Area51 के बारे में जुड़े हुए अननोन फैक्ट्स के बारे में और उसकी हिस्ट्री के बारे में जाना। आगे ऐसे ही और भी रोचक तथ्य और इतिहास से जुड़े हुए videos आते रहेंगे, जिसकी जानकारी के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए, ताकि भविष्य में आने वाले videos की जानकारी आपको मिलती रहे। और हाँ, अगर आपको हमारा आज का video पसंद आया है तो video को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें और अभी जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिसका नाम है Know with Nishith, empowering minds, unveiling truths. नमस्कार, जय हिंद, जय मां भारती।